चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर हम दो देखेंगे। लिखा हुआ है निम्नांकित का मौसा क्या है, निम्नांकित का मौसा क्या है। दो क्रमागत संख्याएँ, एक में कह रहा है दोस्तों दो क्रमागत संख्याएँ, तो दो क्रमागत संख्या हम कैसे जानेंगे? तो हम यहाँ पर दोस्तों क्या लिखेंगे, चलिए एक नंबर हम बनाते हैं, एक नंबर बनाते हैं। तो यहाँ लिखेंगे माना दो क्रमागत संख्याएँ चार और पाँच है, मान लिया हमने चार और पाँच माना, चार और पाँच माना, ठीक है। चलिए फिर से, अतः चार का गुणनखंड दोस्तों क्या होगा, एक और चार होता है, एक और चार है मान लीजिए, ठीक है, एक और चार है। और पाँच का सभी गुणनखंड, गुणनखंड इसका मान लीजिए एक और पाँच है, एक और पाँच है। तो इसी तरह गुणन खंडों का सर्वा गुणनखंड, सर्वा गुणनखंड एक है। सर्वा गुणनखंड क्या है दोस्तों, इसमें क्या मिल रहा है दोनों में, एक मिल रहा है, एक मिल रहा है। तो आप क्या करेंगे देखिए दोस्तों, तो क्या करेंगे कि ये सब जो भी एक मिला है तो इसी तरह लिखेंगे दो संख, दो क्रमागत संख्याएँ चौदह, चौदह और पंद्रह को भी लेंगे, ठीक है, इससे सभी गुणनखंड ज्ञात करेंगे। तो इससे हमको क्या प्राप्त होगा, उसमें भी हमको एक ही सर्वागुणनखंड प्राप्त होगा। तो इसीलिए इसका मौसा दोस्तों क्या होगा, इसका डायरेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों, तो इसका क्या होगा, एक ही आंसर होगा। क्या होगा दोस्तों, एक ही होगा। आप कहेंगे सर पंद्रह और चौदह कहाँ से बोल दिए, हमने आपको यहाँ चार और पाँच माना, उसी तरह हमने चौदह और पंद्रह मानने के लिए हम बोल रहे थे, एक समझाने के लिए हम आपको बताए थे, नहीं समझ में आया होगा फिर समझ लीजिए। देखिए कहता है कि दो कर्म, दो क्रमागत संख्या है, तो दो क्रमागत संख्या हमने माना है चार और पाँच। अगर चार और पाँच का अगर मौसम हम निकालते हैं तो क्या होगा, देखिए आप हमको इससे भी शॉर्ट ट्रिक में हम आपको बताते हैं। तो ये पाँच हो गया, चार हो गए, तो ये चार से लगाएंगे तो कितना हो गया, एक हो गए, ये चार से लगाओगे तो चार, पूरा पूरी कट गया तो कितना, एक ही ना एक आंसर आया, बस हो गया। क्रमागत संख्या करा तो हम ये मान आए बस ऊपर काटे तो एक आ गया, हो गया, इसी यही मौसा हो गया, मौसा बराबर एक आंसर, बस इसमें कुछ नहीं करना, विशेष कुछ नहीं करना है। इस तरह से आपको दिया हुआ है, ये देख सकते हैं। दूसरा नंबर कहता है कि दो सम संख्या, तो दो गो सम संख्या कहना कह रहा है, तो दो गो सम संख्या कह रहा है तो हम ले लेंगे दो और ले लेंगे एगो चार, दो और चार ले लेंगे तो दोनों सम संख्या है ना, तो सम संख्या का मौसम क्या होता है, दो, देखिए दो इसका मौसा निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, ये दो हो गया, यहाँ चार हो गया, दो और चार हो गया तो यहाँ कितना से लगाएंगे, अगर दो से लगाए तो दो दूना चार, तो इसका मौसा क्या हो जाएगा दोस्तों, तो इसका मौसा दो ही ना होगा, तो इसका बी का भी आंसर क्या होगा, इसका दो आंसर हो जाएगा और इसका एक आंसर हो जाएगा। चलिए अब करा तीन नंबर में कि दो क्रमागत विषम संख्या, तो विषम संख्या तो विषम संख्या वही ना होता है जो संख्या एक से कटे, जो संख्या जोड़ा ना हो वही ना, फूट में बच जाए, जब काटने पर एक से बचता है वही विषम संख्या कहलाता है। तो जैसे पाँच ले लेते हैं, क्या पाँच ले लेते हैं, सात ले लेते हैं, क्या है, चाहे पाँच नहीं आपको तीन लेना है तीन ले लीजिए। तीन अगर हम लेते हैं संख्या, देखिए तीन से कैसे करा, तीन अगर ले लेते हैं और पाँच ले लेते हैं, तो तीन में अगर पाँच से इसका क्या मौसम निकालेंगे तो ये तीन कम तीन, ये दो बच गया, फिर तीन से लगाएंगे एक मतलब दो, फिर एक बच गया, ये दो से दो दुना कट गया। दोस्तों इसका भी कितना आंसर एक आ रहा है ना, तो इसका भी तीन का आंसर क्या हो जाएगा, एक आ जाएगा आंसर। बस यही तो है इसका रोल। इसी तरह से आप क्वेश्चन को बनाइए, कोई दिक्कत नहीं, बन जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर हम तीन की ओर देखते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन क्या कहा जाता है, देखिए क्वेश्चन नंबर तीन दोस्तों कह रहा है कि मसा अभाज्य गुणनखंड द्वारा बनाने के लिए, तो बस जैसे हम पहले बनाए थे, पहला का क्वेश्चन इसी का सेम वैसी बनाएंगे। बस ये चार है, ये दो से लगाएंगे, ये दो, दो से लगाएंगे एक हो गया, ये पंद्रह है, तीन से लगाएंगे पाँच, पाँच से लगाएंगे एक, एक से लगाएंगे एक, इसमें भी एक से लगा दीजिए, तो एक से लगाइए तो कितना होगा दोस्तों, एक ही हो जाएगा ना। अब क्या करना है, ये चार, यहाँ पर चार बराबर लिखेंगे दो गुने दो गुने एक, या पंद्रह लिखेंगे तो पंद्रह तीन गुने पाँच गुने एक, तो दोस्तों इसमें कौन मिल रहा है, तो एच सी एफ यानी मसा, एच सी एफ मतलब क्या दोस्तों मसा, तो मसा बराबर क्या होता है, मसा निकालना है तो मसा जो मिलता है वही होता है, तो एक एक मिल गया तो इसका एक आंसर हो गया बस। इस तरह आप हमें बी, बी और सी बना लीजिए, जैसे हमने एक बनाया था उसी है।